झारखंड और बिहार की लाइफलाइन कहे जाने वाले नेशनल हाईवे 33 पर फास्टैग नहीं होने से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। दरअसल सड़क और परिवहन मंत्रालय ने देश भर में 15 और 16 फरवरी की रात से फास्टैग को अनिवार्य कर दिया है, जिसके बाद से ही देश भर में बिना फास्टैग की गाड़ियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आलम यह है कि झारखंड और बिहार को जोड़ने वाले नेशनल हाईवे 33 पर बिना फास्टैग वाली गाड़ियों को परेशानी उठानी पड़ रही है, जिसके चलते नेशनल हाईवे पर गाड़ियों की लंबी कतार लग गई है। बता दें कि एनईटीसी यानी national electronic toll tax connection FASTag electronic payment system से काम करता है। इसे national payment corporation of India यानी एनपीसीआई द्वारा विकसित किया गया है और आरएफआईडी तकनीक का इस्तेमाल कर toll plaza पर वाहन को बिना रोके ही टोल का भुगतान हो जाता है। फास्टैग एक स्टिकर है जो आपकी कार के विंडशील्ड पर अंदर से चिपका होता है। ये रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन यानी आरएफआई बारकोड के जरिए आपकी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन डिटेल के साथ लिंक होता है। ऐसे में कार, बस, ट्रक या निजी और व्यावसायिक वाहनों को toll plaza से गुजरने के लिए फास्टैग जरूरी है। जानकारी के मुताबिक वाहन मालिकों को पास फास्टैग खरीदने के कई विकल्प मौजूद हैं। आप इसे देश भर में किसी भी toll plaza से खरीद सकते हैं। इसके लिए आपको अपने व्हीकल का रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट दिखाना होगा। फास्टैग खरीदने के लिए यह अनिवार्य केवाईसी प्रक्रिया है। फास्टैग को Amazon, Paytm, Airtel payment bank आदि से खरीद सकते हैं। SBI, HDFC bank, ICICI bank, Axis bank और कोटक बैंक से भी फास्टैग खरीदा जा सकता है। फास्टैग की कीमत दो चीजों पर निर्भर करती है। National payment corporation of India ने फास्टैग की कीमत सौ रुपए तय की है। इसके अलावा दो सौ रुपए की सिक्योरिटी डिपॉजिट देनी पड़ती है। हालांकि बैंकों की दर अलग अलग हो सकती है। कई बैंक अपनी भागीदारी बढ़ाने के लिए समय समय पर मुफ्त या मामूली कीमतों में भी फास्टैग ऑफर करते हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए अविनाश गोस्वामी की रिपोर्ट।